हेलो बच्चों, आपका हमारी Atma Academy चैनल में स्वागत है। आज हम क्लास ट्वेल्थ के चैप्टर फाइव मैथमेटिक्स का एक चैप्टर डिस्कस करने जा रहे हैं, continuity, जिसको हिंदी में सांतत्य कहते हैं। जरा सांतत्य बड़ा टफ वर्ड लग रहा होगा ना, इंग्लिश में आसान लग रहा होगा। Continuity का मतलब होता है कि लगातार कोई चीज बिना ब्रेक हुए कहीं पर जाए तो उसको continuity कहते हैं। ठीक है, जैसे मान लिया आप एक रोड पे जा रहे हैं और रोड में लगातार आप चलते चले जा रहे हो, एकदम से कोई गड्ढा आ जाता है, आप रुक जाते हैं, तो यानी वो चीज़ कंटिन्यूअस नहीं है, वहां पर आपकी सांतत्य है, वो सतता जो है वो कंटिन्यूअस वो ब्रेक हो जाती है। तो हम कहेंगे उस पॉइंट पे वो रोड कंटिन्यूअस नहीं है। या नल से पानी आ रहा और लगातार धार बांध के आ रहा तो continuity है, वो कहीं पे वो एयर ले लिया, फक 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 आवाज़ करने लगा, छोड़ दिया उसने वाटर, तो हम कहेंगे डिसकंटिन्यूअस होगा। तो उस continuity को मैथमेटिकली कैसे चेक किया जाए? देखिए डायग्राम के हिसाब से अगर हम चेक करें तो डायग्राम में कोई भी कर्व बिना ब्रेक हुए लगातार चले तो कैसा होगा? कंटिन्यूअस होगा। जैसे मान लिया हम कुछ कर्व के बारे में बात करें तो मान लिया आप हमने एक कर्व आपको बना के दिया कि भाई कोई कर्व ऐसा है, कर्व ऐसे बना हुआ है, और यहां पर देखिए इस पॉइंट पे कैसा है, ए पॉइंट पे कंटिन्यूअस है कि नहीं है। तो आपने कहा इसके इधर इधर और हर जगह कहीं पे ब्रेक तो हुआ नहीं है, तो ये क्या है, ये कंटिन्यूअस है। मान लिया हम इसका ग्राफ बनाएं और हम ऐसे ले जाएं और यहां पर थोड़ा सा छोड़ दें और फिर हम बनाएं, तो यहां पर ये ब्रेक हो गया, तो ये कंटिन्यूअस नहीं है। यानी किसी कर्व को बनाने के लिए अगर लगातार पेन रखा और चलाते चले जा रहे हैं, बिना पेन को उठाए हम उसको लगाते जा रहे हैं, बनाते जा रहे हैं, तो हम कहेंगे कंटिन्यूअस है। अगर कहीं ब्रेक हो गया तो कंटिन्यूअस नहीं होगा, डिसकंटिन्यूअस हो जाएगा। तो ये continuity होती है, कोई भी कर्व ब्रेक ना हो। जैसे आप जानते हैं साइन एक्स का जो जो ग्राफ होता है साइन का, वो आपने पढ़ा होगा, ये ग्राफ होता है। तो साइन का ग्राफ कहीं भी ब्रेक नहीं होता है, कैसा होता है, वो कंटिन्यूअस होता है। या कॉस का ग्राफ अगर हम देखें तो कॉस का ग्राफ कैसा होता है, कॉस का ग्राफ ये साइन एक्स का ग्राफ है, साइन थीटा का ग्राफ है, या कॉस थीटा का ग्राफ भी ऐसे कुछ बनता है, ऐसे ही, वो भी कंटिन्यूअस होता है। तो ये continuity है। तो हम किसी कर्व की continuity कैसे निकालें भाई किसी पॉइंट पे? तो आपको याद होगा इलेवेंथ क्लास में आपने limit पढ़ी है, सीमा, ये सीमा और सत्ता, सतता ना सत्ता सतता, limit पढ़ी हुई। तो limit में हम क्या करते थे, जब limit पढ़ते थे तो limit में किसी पॉइंट पे मारे किसी की वैल्यू निकालनी limit की, आप लिखते थे limit, आपको याद होना चाहिए वो x tends to a, a point पे आपको limit निकालनी, ए टेंड्स टू ए है, ए नहीं, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे नहीं, ए पे निकालनी है। तो कैसे निकालते थे आप? आप उस पर्टिकुलर पॉइंट पे नहीं निकालते थे, उस पॉइंट के इधर उधर इर्द गिर्द वैल्यू निकालते थे। अगर limit की शुद्ध भाषा में हम एक वर्ड लिखें तो हिंदी में कहते हैं औकात। तो पहली बात, किसी की limit इनफाइनाइट नहीं हो सकती, किसी का औकात अनंत नहीं हो सकती। हम इतने योग्य नहीं हो सकते, इतने अच्छे टीचर नहीं हो सकते कि हमसे ज़्यादा अच्छा कोई नहीं हो सकता, संभव नहीं है, ठीक है। तो पहली बात, किसी की limit इनफाइनाइट नहीं हो सकती है। आपने न्यूज़ में सुनते होंगे कि कोई माफिया है और वो जिसको बाहुबली कहते हैं उसको दूसरे ने मार दिया, दूसरे को तीसरे ने टपका दिया, तो यानी कि उससे बड़ा वाला है, उससे ही बड़े वाले एग्जिस्ट करते हैं। तो हम अगर ए पे इसका इसकी limit निकालना चाहें तो हमें इस पॉइंट पर पहुंचना पड़ेगा, इस पर्टिकुलर पॉइंट के पास जाना पड़ेगा। लेकिन उस पॉइंट के बारे में हमसे बात नहीं कर रहे हैं, वो कह रहे हैं उसके जस्ट अप्रोच करके उस पॉइंट पे पहुंचो और बताओ उसकी limit क्या है। अब प्रॉब्लम यह है कि जैसे हमने कहा f x is equal to x square minus nine upon x minus three, और कह रहे हैं बताओ थ्री पर आप इसकी limit निकालो। अब मैं x को थ्री रख दूंगा तो nine minus nine upon three minus three zero upon zero आ जाएगा। और मैथमेटिक्स कहती है कहीं पर जीरो अपान जीरो आ जाए, इनफाइनाइट अपान इनफाइनाइट आ जाए, जीरो इंटू इनफाइनाइट आ जाए, जीरो की पावर जीरो आ जाए, इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी आ जाए, ये सब इनडिटर्मिनेट फॉर्म है। इन डिटर डिटरमिनेट फॉर्म है, इनको आप डिटरमाइन नहीं कर सकते, ये अनडिफाइंड है। तो प्रॉब्लम इस पॉइंट तक पहुंच नहीं सकते। अब किसी की औकात आपको जाननी है तो आप उस पॉइंट तक पहुंच नहीं पा रहे हो, तो आप करोगे क्या? भाई मान लिया आप हम तक पहुंचना चाहते हो, कोई बाण मारना चाहते हो, ईंटा फेंक के मारना चाहते हो, और हमने तो बहुत तपस्या की है और तपस्या करके हमने वरदान मांगा है कि भाई हम पे जो भी हमला करेगा वो जो भी वस्त्र फेंकेगा वहां से वो आधी दूर पे गिर जाएगा। अब आप 100 मीटर या 50 मीटर दूर से आपने हम पे हमला किया तो वो कहाँ गिरेगा? 25 मीटर पे। आप हमसे 10 मीटर पे आके खड़े हो जाओ, फेंक के मारो तो 5 मीटर पे गिरेगा। अब आप कहेंगे भाई हम तो चालाकी करेंगे, आप 20 मीटर हो ना तो मैं वहां से 40 मीटर दूर फेंकूंगा, कहां पे गिरेगा? 20 मीटर पे गिरेगा। और 20 मीटर पे कौन खड़ा है? हम खड़े हैं, तो वो पत्थर हमको लग जाएगा, नहीं लगेगा। क्यों? वरदान हमको मिला है कि जो हमको हिट करेगा वो पत्थर आधी दूर पे गिरेगा, आपको नहीं मिला है। आप 20 पे मारोगे तो 20 पे जाके गिरेगा, तो हम तक आप नहीं पहुंच पा रहे हैं। तो करेंगे क्या? आप लेफ्ट साइड से हमारी तरफ अप्रोच करने की कोशिश करेंगे और आप हमारे बहुत नजदीक पहुंचने की कोशिश करेंगे और हमारे बिल्कुल पास वाले व्यक्ति के बारे में जानकारी हासिल करेंगे कि ये क्या है, उसको कहते हैं, उसकी औकात मालूम करेंगे कि भाई वो एक व्यक्ति है, उनका बहुत क्लोज है, हमने जाना था यार, बहुत बड़ा, वो भी बड़ा माफिया है, वाह क्या तो ये हमारी लेफ्ट हैंड limit हो गई, हमको नहीं जान पा रहे हैं आप। फिर आप राइट साइड से, सर ये राइट है मेरा हाथ, आप अपने हाथ से समझिएगा, राइट साइड से आप अप्रोच करेंगे, ये लेफ्ट राइट ना समझिएगा आप, ठीक है, मैं ऐसे बता रहा हूं क्योंकि आप ये कहोगे अरे तो ये तो लेफ्ट हैंड को राइट बता रहा है। आप राइट साइड से अप्रोच करेंगे हमारी तरफ, नजदीक और आएंगे और आएंगे और आएंगे और आएंगे और बिल्कुल क्लोज हमारे आ जाएंगे। हमारे तक तो पहुंच नहीं सकते आप, क्योंकि हमको तो वरदान मिला है, मेरे साथ नहीं आओगे, क्योंकि ये limit जो लिखी होती है, अभी हम लिख रहे थे x square minus nine upon x minus three, उसमें कहा गया x is not equal to three, मतलब एग्जैक्ट हमारे तक नहीं पहुंच सकते। फिर आपने राइट साइड में जो व्यक्ति है उसके बारे में जानकारी की, वो भी भौकाली निकला आपको। तो अब आप क्या कहेंगे कि भाई इनका इधर का जो हमने देखा था बहुत क्लोज था, वो भी बड़ा भौकाली, ये भी भौकाली है, ये दोनों भौकाली हैं, तो बीच में जो भाई साहब होंगे वो भी भौकाली होंगे। तो इन दोनों की limit देख करके आप मेरी limit पहचान जाओगे। तो ये मेरी limit, लिमिटिंग वैल्यू है। हम तक आप नहीं पहुंचे, आपने हमारी लेफ्ट हैंड limit निकाली, हमारी राइट हैंड limit निकाली और उन दोनों की वैल्यू निकाली। अगर वो उस वैल्यू पे सेम वैल्यू आ रही है, भाई मान लिया कोई कर्व ऐसे बना हुआ है, ठीक है, और आप इस कर्व के इस पॉइंट पे आप वैल्यू निकालना चाहते हैं, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, ये ए पॉइंट है, तो आप इस पॉइंट तक पहुंचिए। और पहली कंडीशन कही गई एक्स टेंडिंग टू ए, ए के बहुत क्लोज जाना है, ए पर नहीं जाना है आपको, बहुत क्लोज जाना है। तो आप यहां तक तो पहुंच नहीं सकते, तो आप थोड़ा सा उसके पहले, थोड़ा सा बिल्कुल ए माइनस कितना, एच, बहुत थोड़ा, h is what, very close, तो लिखेंगे limit h tends to zero, इस पे इसकी वैल्यू निकालेंगे, इसको कहेंगे लेफ्ट हैंड limit. फिर आप एक थोड़ा सा बिल्कुल बाद, कितना बाद में, ए प्लस एच, एच क्या है यहां पर, very small, tending to zero, इन दोनों पे वैल्यू निकालेंगे। अगर इस पर वैल्यू फाइव आ गई, इस पर वैल्यू फाइव आ गई, आप कहेंगे इधर भी फाइव इधर भी फाइव, यानी यहां से यहां तक वैल्यू चेंज नहीं हो रही है, तो आप ये मान के चलेंगे कि इस पर्टिकुलर पॉइंट पे भी वैल्यू फाइव आएगी। तो आप उस पॉइंट पे उसकी limit क्या निकालते हैं, फाइव। ये तो limit हो गई जाकर के, लेकिन हम तो बात continuity की कर रहे हैं। अब हमको इस पॉइंट पे पहुंचना ही पड़ेगा, तो मैं इस पर भी पहुंचूंगा, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे पहुंचूंगा, और अगर लेफ्ट हैंड limit और राइट हैंड limit के साथ साथ उस पर्टिकुलर पॉइंट पे वैल्यू भी वही आती है, तो हम कहेंगे limit एग्जिस्ट, सॉरी ये फंक्शन कंटिन्यूअस है, अदरवाइज कंटिन्यूअस नहीं है। समझ आ गई बात? तो उसके लिए पहले आपको limit जाननी बहुत जरूरी है। हम कुछ एक्सरसाइज 5.1 लेके चल रहे हैं, कुछ क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं, बहुत ध्यान से समझिएगा, मैं limit को भी साथ साथ समझाने की कोशिश करूंगा। देखिए एक्सरसाइज 5.1 NCERT, NCERT exercise 5.1 का पहला क्वेश्चन देखिए। पहला क्वेश्चन ये कह रहा है कि एक फंक्शन है f x is equal to two x five x minus three और x is equal to zero, three और फाइव, इन तीन पॉइंट पे continuity चेक करो। तरीका देखिएगा जरा ध्यान से। हमने पहला पार्ट लेके चलना है इसका at x is equal to zero, zero पे इसकी continuity चेक करने जा रहे हैं। यानी जीरो पे फंक्शन कैसा है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, उसकी लेफ्ट हैंड limit निकालेंगे। ठीक है, तो वो लिखते कैसे हैं, लेफ्ट हैंड limit, यही हिंदी में भी लिखते हैं, यही इंग्लिश में भी लिखते हैं। कैसे लिखेंगे, limit x L I am बना देते हैं या कहीं कहीं पर एल एम बना देते हैं, दोनों बातें सही हैं। एक्स टेंड्स टू जीरो था ना, लेकिन हमको जीरो नहीं, जीरो से थोड़ा सा पहले जीरो माइनस एफ एक्स करेंगे। ठीक है, कितना पहले, जीरो कितना माइनस, जीरो माइनस एच, यानी एक्स को क्या लिखेंगे, एफ जीरो माइनस एच, और एच क्या है, limit h tends to zero. भाई जैसे आप दोस्तों से अपनी वाहवाही करना चाहते हैं तो आप भौकाल टाइट करने के लिए क्या करते हैं कि जानते हैं नहीं कि मैं फलाना वो जो दादा है उनका मैं परिचित हूँ, है वो दादा <laughs> समझ लेना। तो हम अपनी limit नहीं बता रहे हैं, हम अपने अड़ोस की limit बता रहे हैं, बिल्कुल क्लोज पॉइंट की limit बता रहे हैं। तो एक्स की जगह क्या रखेंगे आप, जीरो माइनस एच। कहां रखेंगे, क्योंकि एक ही फंक्शन है, अदरवाइज वहां रखेंगे जहां फंक्शन जीरो से छोटा हो, लेकिन चूंकि एक ही फंक्शन है तो यहां एक्स को रख दीजिए जीरो माइनस एच, तो क्या आएगा, limit h tends to zero five, x को क्या लिखेंगे, zero minus h minus three. अब limit h की क्या रख देंगे, जीरो। limit रखते वक्त आपने पढ़ा भी है कि गलती से डिनोमिनेटर में जीरो नहीं आ जाए, क्योंकि समथिंग अपान जीरो अगर आ जाता है तो ये वैल्यू क्या हो जाती है, इनफाइनाइट, और किसी की limit इनफाइनाइट नहीं हो सकती। हाँ, अगर वो फंक्शन अकेला है, कोई इर्द गिर्द कोई है ही नहीं, मतलब केवल अकेले वन अपान एक्स लिखा हुआ है, तब तो उसकी limit इनफाइनाइट होगी होगी। भाई अब अकेले हैं, तलवार लेके घूमिए, चाकू लेके घूमिए, बल्लम लेके घूमिए, बंदूक लेके, कोई आसपास है ही नहीं पूरी पृथ्वी में, तो किस पे गोली चलाओगे, तो आपकी limit क्या हो जाएगी, इनफाइनाइट। तो आप एच को रख दीजिए जीरो, तो रखेंगे जीरो तो क्या आएगी वैल्यू इसकी, माइनस थ्री। तो लेफ्ट हैंड limit क्या आ गई, माइनस थ्री। यानी इस जीरो पॉइंट के पहले जो फंक्शन था वहां उसकी क्या वैल्यू आई है, माइनस थ्री। अब थोड़ा सा उसके बाद चलिए, उसको कहते हैं राइट हैंड limit. थोड़ा सा उसके बाद में, कितना बाद में, limit x tends to zero plus लिखते हैं यहां पर एफ एक्स। जीरो प्लस कितना, हमने कहा बहुत क्लोज इसके पहुंचना है आपको, वेरी वेरी क्लोज, मतलब आप चूंकि आप हमारे तक नहीं पहुंच सकते limit निकालते वक्त, क्योंकि आप हमको वरदान है कि आप जो भी पत्थर फेंकोगे, अब आप कहेंगे हम, अ, तलवार लेके घुसेड़ देंगे आपके आगे, ये नहीं चलेगा, फेंक के मारो, क्योंकि वरदान फेंकने का है, ठीक है। तो इसमें लिखेंगे क्या हम, एफ जीरो प्लस एच लिखेंगे, और एच क्या है, h is very small, limit h tends to zero. अब एक्स को क्या रखेंगे आप, जीरो प्लस एच रख दो यहां पर, तो आएगा limit h tends to zero five, x को रखेंगे zero plus h plus minus three. अब एच को रखोगे जीरो तो क्या आएगा, ये माइनस थ्री आ गया। तो लेफ्ट हैंड limit और राइट हैंड limit इक्वल आ गई। अगर यही क्वेश्चन limit का होता तो हम कहेंगे इसकी limit एग्जिस्ट कर रही है। अगर ये क्वेश्चन limit का होता तो हम कहते हैं limit एग्जिस्ट कर रही है। लेफ्ट हैंड limit इधर माइनस थ्री वैल्यू, उधर माइनस थ्री वैल्यू, तो ये मान के चल रहे हैं कि इधर से उधर वैल्यू चेंज नहीं हो रही है। इसका मतलब बीच में जो पॉइंट थ्री है, जीरो है, जहां नहीं पहुंच पा रहे हैं, वहां भी उसकी वैल्यू यही रही होगी, तो उसकी लिमिटिंग वैल्यू क्या हो जाती, माइनस थ्री। लेकिन हमें continuity चलनी चाहिए, तो आपको एक बार डायरेक्ट एक्स को जीरो रख देना है, रख दो जीरो यहां पर, तो क्या आएगी, माइनस थ्री। तो आपने क्या देखा, as f zero minus h is equal to f zero plus h is equal to f zero, so function is continuous. इसलिए फंक्शन कंटिन्यूअस है और इसकी वैल्यू कितनी है, माइनस थ्री। तो ये तरीका होता है continuity लगाने का, प्रोसेस ये है कैसे आप लगाएंगे, उसके लिए इलेवेंथ क्लास की limit आपको आनी चाहिए। तो ये तो हमने चेक किया जीरो पे, अगला इसमें माइनस थ्री पे अपने आप चेक करिएगा। अब फाइव पे हम चेक करने जा रहे हैं, तीसरा पॉइंट लेके चल रहे हैं, फाइव पे हम चेक करने जा रहे हैं कि फाइव पे function x is equal to five पे फंक्शन कंटिन्यूअस है कि नहीं है। थ्री पे अपने आप कर लीजिएगा, माइनस थ्री पे। अब at x is equal to five हम करने जा रहे हैं, एक पर्टिकुलर पॉइंट फाइव, यानी x की वैल्यू फाइव रखने पर एफ एक्स की वैल्यू कंटिन्यूअस है कि नहीं है। तो हम क्या करेंगे, एफ एक्स के इर्द में, एफ एक्स के गिर्द में और एफ एक्स के और उस फाइव के ऊपर, फाइव के पहले, फाइव के बाद और पर्टिकुलर फाइव पे, तीनों पॉइंट पे इसकी वैल्यू निकालते हैं। देखिए पहले क्या लिखेंगे, लेफ्ट हैंड limit. लिखने का तरीका समझिएगा क्योंकि यहां पर तरीका ही मेन है। देखिए अभी आप फाइव पे जा रहे थे, x टेंड्स टू फाइव लिख रहे थे, आप लिखेंगे five minus f x, five minus five के थोड़ा सा पहले कितना, बहुत क्लोज, तो क्या लिखेंगे हम, एफ फाइव माइनस एच लिखेंगे। एच क्या है, h is very small, limit h tends to zero. X को रखिए फाइव माइनस एच यहां पर, तो क्या आएगा, limit h tends to zero five x का क्या लिखेंगे, five minus h minus three. अब एच को रख दो जीरो, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा twenty five minus three is equal to twenty two. तो इसकी लेफ्ट हैंड limit क्या आ गई, ट्वेंटी टू। ठीक, इसके बाद क्या करेंगे, इसकी राइट हैंड limit निकालेंगे, राइट हैंड limit. उसके लिए फाइव के थोड़ा बाद में जाना पड़ेगा, तो फाइव प्लस लिख देंगे, यहाँ फाइव प्लस हो जाएगा, यहाँ फाइव प्लस हो जाएगा, यहाँ पर फिर वैल्यू क्या आएगी, ट्वेंटी टू। ठीक है, अब ये तो लेफ्ट हैंड limit और राइट हैंड limit हो गई। अब हमको निकालना है कि भाई इस पर्टिकुलर फाइव पे इस फंक्शन की वैल्यू क्या है। एक्स को आप फाइव रख दीजिए, तो फाइव रखो कितना आएगा, twenty five minus three is equal to twenty two. तो आप लिखेंगे as f five minus h is equal to f five plus h is equal to f five. So function is continuous. ये फंक्शन कैसा है, ये कंटिन्यूअस है। समझ में आया? तो ये तरीका होता है continuity चेक करने का। ठीक है, अब मेन क्वेश्चंस हैं कि क्वेश्चन को आप कैसे लगाते हैं, और ये टेक्निकल चैप्टर माना जाता है। इसका सेकंड क्वेश्चन देखिए, check the continuity of f x at x is equal to three. Second में एक फंक्शन दिया हुआ है two x square minus one और at x is equal to three इसकी continuity चेक करनी है। यानी थ्री पॉइंट पे इसका लेफ्ट हैंड limit निकालना पड़ेगा, इसका राइट हैंड limit निकालना पड़ेगा और उस पर्टिकुलर पॉइंट पे वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो सबसे पहले क्या निकालेंगे, लेफ्ट हैंड limit, दाएं पक्ष की सीमा। कैसे लिखेंगे, limit, अभी हम x टेंड्स टू थ्री लिख रहे थे, थ्री से थोड़ा सा पहले, थ्री माइनस मतलब थ्री से थोड़ा सा पहले, कितना पहले, तो हम लिखेंगे थ्री माइनस एच। एच क्या है, एच इज वेरी क्लोज, तो limit h tends to zero. अब एक्स को क्या रखते हैं यहां पर, थ्री माइनस एच, तो ये आएगा limit h tends to zero two, ये आएगा थ्री माइनस एच का होल स्क्वायर माइनस वन। अब एच को रख दो जीरो यहां उठा करके, क्योंकि जीरो रखते वक्त दे ध्यान, केवल ध्यान रखना है कि कहीं डिनोमिनेटर में जीरो ना आ जाए, हर में जीरो ना आ जाए, हर तो है नहीं यहां पर। तो ये क्या हो जाएगा, टू इंटू थ्री थ्री जा नाइन माइनस वन, नौ दूना अठारह minus one, left hand limit की वैल्यू क्या आ गई, सेवनटीन। ठीक है, अब आप क्या करेंगे, आप राइट हैंड limit निकालेंगे। अब ये नहीं समझिएगा उसी लेफ्ट में काट के लिखना है क्या, जी नहीं, आप आगे लिखेंगे इसमें। तो आप थ्री के बाद में चलना है, तो यहाँ थ्री प्लस कर दो, यहाँ थ्री प्लस कर दो, वैल्यू फिर वही आएगी। अब उस पर्टिकुलर पॉइंट पे निकालो एफ थ्री पे, तो एक्स को डायरेक्ट थ्री रख दो, तो two into three square minus one कितना आएगा, तीन त्रिको नौ दूना अठारह माइनस वन सेवनटीन। तो आपने क्या देखा कि as f three minus हाँ three minus h is equal to f three plus h is equal to f three, so it is continuous, it is continuous. ये सांतत्य है और इसकी वैल्यू कितनी है, इसकी वैल्यू वहां पर 17 आएगी। तो ये सेकेंड क्वेश्चन है। थर्ड में बहुत सारे पार्ट हैं, उन्हें समझ लीजिए पहले आप। ये डायरेक्ट केवल x लिखा था, जहां पर कई एफ एक्स की डेफिनेशन अलग-अलग होगी, वहां थोड़ा टेक्निकल क्वेश्चन होगा, उसको भी एक आध क्वेश्चन के बाद आएगा ये। देखिए थर्ड क्वेश्चन देखिए, इसमें बहुत सारे पार्ट हैं, तो थर्ड के दो पार्ट हम बता देते हैं। पहला पार्ट आप लगा लेंगे, अच्छा एक मिनट, पहला पार्ट देखिए, इसमें लिखा है f x is equal to x minus five और कह रहे हैं check the continuity of the following function. Point नहीं दिया उन्होंने, उन्होंने पॉइंट नहीं दिया, उन्होंने कहा continuity चेक करो केवल। अब क्या करें भाई, तो आप एक पॉइंट अपने मान, मान लो कि let x is equal to a पे हम चेक करने जा रहे हैं। ये वाला ए नहीं है कि आप लोग क्वेश्चन नंबर जो होता है वही वाला पॉइंट मान लेते हैं, ऐसे मान लिया। तो लेफ्ट हैंड limit निकालिए आप इसकी, कैसे लिखेंगे, limit x tends to a minus f x. बार बार बहुत डिटेल में नहीं जाएंगे, ये बता किया हमने। ए माइनस एच रखेंगे एक्स को, और एच क्या है, tends to zero. Tends to zero का मतलब होता है very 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 close to that point but not that point. उस पॉइंट के बहुत क्लोज हम हैं, लेकिन उस पॉइंट पे हम नहीं पहुंच पा रहे हैं। एक्स को क्या रखेंगे, ए माइनस एच रख दो यहां पर, तो आएगा limit h tends to zero a minus h minus five. अब एच को जीरो करेंगे तो वैल्यू क्या आएगी, ए माइनस फाइव। तो लेफ्ट हैंड limit की वैल्यू क्या आ गई, a minus five. Second part, right hand limit निकालिए इसकी, <coughs> इसी में लिख देते हैं हम, हमारे पास तो ऑप्शन है। आप ए प्लस करेंगे, ए प्लस करेंगे, ए प्लस करेंगे तब भी ए माइनस फाइव आएगी, और डायरेक्ट ए पे वैल्यू निकालेंगे, एक्स को ए रख दो तब भी ए माइनस फाइव आएगी। आप लिखेंगे as f a minus h is equal to f a is equal to f a plus h, so it is continuous at x is equal to a. A is any real number. ये क्या है, ए एनी रियल नंबर, कोई भी रियल नंबर ये वास्तविक संख्या हो सकती है, क्योंकि कोई ऐसी वैल्यू आप नहीं ले सकते जहां ये फंक्शन इनफाइनाइट हो जाए। <coughs> इसका सेकेंड पार्ट अपने आप करेंगे, सेकेंड थर्ड लगभग सेम है। थर्ड पार्ट देखिए, सी पार्ट हम बताने जा रहे हैं। तरीका सबका सेम है, बस एक दिमाग में लाना है आपको कि इनफाइनाइट ना हो जाए वो, ठीक है। सी पार्ट देखिए, एफ एक्स लिखा हुआ है x square minus twenty five upon x plus five, इसकी continuity चेक करनी है और ये दे दिया है x is not equal to minus five, वो पहले से दे रखा है। क्यों? क्योंकि अगर माइनस फाइव आप रख देते हो तो नीचे जीरो आ जाएगा और ऊपर भी जीरो हो जाएगा। तो आप पहले इसको सॉल्व कर लीजिएगा, तो ये क्या हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा x plus five into x minus five upon x plus five. अब आप कहेंगे साहब जब तो माइनस फाइव लिख सकते हैं हम, जी नहीं, वो आपने काट दिया है। continuity का limit का मतलब ही होता है उस पर्टिकुलर पॉइंट पे आप नहीं पहुंच सकते, आपको उसके इर्द गिर्द ही बात करनी पड़ेगी, ठीक है। अब हमको पॉइंट फिर नहीं दिया इन्होंने, ये कहा है x ये नहीं होना चाहिए, तो हमने मान लिया let x is equal to a for ये क्या है, a is any real number, any real number, but एक कंडीशन है कि a माइनस फाइव के इक्वल नहीं हो सकता, क्योंकि उस पॉइंट पे हम continuity चेक नहीं कर सकते। देखिए ध्यान से, वही चीज सबसे पहले क्या निकालेंगे, लेफ्ट हैंड limit कैसे लिखेंगे, limit x tends to a minus f x, यानी x की जगह क्या लिखेंगे भाई, वैसे उस अगर पर्टिकुलर पॉइंट पे पहुंचना होता तो मैं एफ ए लिखता, ए का मतलब उस पर्टिकुलर पॉइंट पे पहुंच गया मैं, लेकिन मैं उस पॉइंट पे नहीं पहुंच रहा हूं, मैं ए पर निकाल रहा हूं, ठीक है। तो ए माइनस एच लिखेंगे, ए के थोड़ा सा पहले एच क्या है, limit h tends to zero, तो limit h tends to zero, x को क्या रखेंगे आप, ए माइनस एच रख दो यहां उठा करके, तो आएगा a minus h minus five, तो लेफ्ट हैंड limit क्या आ गई, ए माइनस फाइव। अब क्या निकालेंगे, राइट हैंड limit, तो यहां ए प्लस कर देंगे, यहां ए प्लस कर देंगे, यहां ए प्लस कर देंगे, तभी ए माइनस फाइव आएगा। अब तीसरी बात, आप एफ ए निकालेंगे तब भी ए माइनस फाइव आएगा, तो आप लिखेंगे as f a minus h is equal to f a is equal to f a plus h, so function is continuous. ये फंक्शन कैसा है, ए पर सतत है। सतत का मतलब ये हुआ कि इसकी वैल्यू कहीं भी ब्रेक नहीं होगी। अगर मैं x के, x के अलग-अलग मान रख करके एफ एक्स का मतलब y, y निकालूं और ग्राफ ड्रा करूं तो वो ग्राफ कहीं भी ब्रेक नहीं होगा, ये इसका मतलब होता है, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन अपने आप करिए, एक एन पॉइंट पे निकालना है। जरा फिफ्थ क्वेश्चन समझिएगा। फिफ्थ में दो तीन पार्ट है, उसमें लिखने का तरीका थोड़ा टेक्निकल है, जरा उसको समझिएगा, क्योंकि बहुत सारे इस एक्सरसाइज में क्वेश्चंस हैं। हम थोड़े क्वेश्चन इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, थोड़े अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। देखिए फिफ्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, फिफ्थ क्वेश्चन कह रहा है कि f x is equal to x when x is less or equal to 1 और it is 5 when x is greater than 1। और आपको continuity 0 पे चेक करनी है, 1 पे चेक करनी है और 2 पे चेक करनी है। जरा देखिए, यहां थोड़ा सा लफड़ा है, देखिए जरा ध्यान से। पहली बात, at x is equal to 0 check करने जा रहे हैं, साफ साफ दिख रहा है 0 1 से छोटा है और 1 से छोटा कौन सा फंक्शन है ये, तो हम जो भी, और 0 के इर्द गिर्द आप रहोगे ना, बिल्कुल 0 के सटे ही रहोगे, 0 से हटोगे नहीं, तो आप रहोगे तो यहीं पर, तो जो भी वैल्यू रखनी है वो इसी पे रखनी है आप, ठीक है। तो जब हम लेफ्ट हैंड limit निकालेंगे, तरीका limit x tends to 0 minus f x, यानी x को क्या लिखेंगे आप, 0 माइनस एच, और h क्या है, very close to 0, limit h tends to 0। x को क्या रखेंगे, 0 माइनस एच, कहां पे रखेंगे, यहां पे रखेंगे। तो ये हो जाएगा आपका limit h tends to 0, 0 minus h। जब limit रखोगे तो वैल्यू क्या आ जाएगी, 0। तो लेफ्ट हैंड limit क्या आ गई, 0। चूंकि 0 1 से छोटा होता है, हमको यही सब लिखना है, तो जब राइट हैंड limit निकालेंगे हम तो यहाँ 0 प्लस लिखेंगे, यहाँ 0 प्लस लिखेंगे, यहाँ 0 प्लस लिखेंगे, तब भी 0 आएगा। और जब x को डायरेक्ट 0 करेंगे तो 0 आएगा। तो आप क्या करेंगे, as f zero minus h is equal to f zero plus h is equal to f zero, value क्या आ रही सब में, 0। So it is continuous at x is equal to 0। यानी अगर इसका ग्राफ में खींच रहा होता तो 0 के पास जब ग्राफ गुजरता, 0 के इधर भी ग्राफ होता, 0 के उधर भी ग्राफ होता, ठीक है। एक स्ट्रेट लाइन है, मालूम है। अब मैं चेक करने जा रहा हूं 1 पे, at x is equal to 1। देखिए अब 1 पे फंक्शन हमारा अलग-अलग है, 1 से बड़ा भी है, 1 से छोटा भी है। तो at x is equal to 1 कैसे चेक होता है जब ऐसे फंक्शन दिए हों, तो पहले लिखेंगे लेफ्ट हैंड limit. लिखने का तरीका limit x tends to 1 minus f x, यानी 1 के थोड़ा सा पहले, यानी 1 minus h, limit h tends to 0। तो 1 माइनस का मतलब होता है 1 से फंक्शन छोटा है, और 1 से फंक्शन छोटा कहाँ है, यहां पर है। तो यहां x की जगह क्या रख दोगे, x को रख दोगे 1 माइनस एच, और h क्या है, वेरी स्मॉल। तो वैल्यू क्या आ गई, वन। आप निकालोगे right hand limit, limit x tends to one plus f x, यानी वन एक्स को क्या रखोगे, one plus h, limit h tends to zero. One से बड़ा फंक्शन यहां पर है, वैल्यू डायरेक्ट फाइव दी हुई है, वैल्यू यहां रखना नहीं, डायरेक्ट वैल्यू ही उसकी फाइव है, तो इज इक्वल टू फाइव। तो जब लेफ्ट हैंड और राइट हैंड limit में कर्व की वैल्यू सेम नहीं आ रही है, तो यानी कि वो ग्राफ नहीं खींचा जा सकता। इसका मतलब ये जब limit ही एग्जिस्ट नहीं करती है तो उस पर्टिकुलर पॉइंट पे चेक करने की जरूरत नहीं है। तो आप लिखेंगे as left hand limit is not equal to right hand limit, so limit does not exist, so it is not continuous. जब limit एग्जिस्ट नहीं करेगी तो ये कंटिन्यूअस नहीं हुआ। लेकिन मैं यहां नहीं लिख रहा हूं, हम उस पर्टिकुलर पॉइंट पे वैल्यू निकाल ही लेते हैं। तो जब आप डायरेक्ट x को वन रखोगे, इक्वल टू वन यहां है ना, यहां रखोगे तो वन आ जाएगी। तो आपने देखा ये चीज इसके इक्वल है लेकिन ये इसके इक्वल नहीं है। तो आप ऐसे लिख सकते हैं f one minus h is equal to f one is not equal to f one plus h, so it is not continuous, it is not continuous या डिसकंटिन्यूअस। अब यहां एक लफड़ा है, कभी-कभी चूंकि लेफ्ट हैंड limit इसके बराबर है तो इसको कभी-कभी लेफ्ट continuity कह देते हैं। बड़े क्लास में जाओगे या किसी कंपटीशन में जाओगे तो उसको लेफ्ट continuity कहते हैं। दाएं पक्ष की सांतत्य है, बाएं सॉरी बाएं पक्ष का सांतत्य है, दाएं पक्ष का नहीं है। तो आप नहीं लिखेंगे, आप डिसकंटिन्यू लिख देंगे। लेकिन मान लीजिए कहीं पर ऐसा लिखा हुआ है कि फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है या कंटिन्यूअस है या लेफ्ट कंटिन्यूअस है या राइट कंटिन्यूअस है, तो वहां पर फिर आपको देखना पड़ेगा कि लेफ्ट continuity वहां पर है, ठीक है। इसी प्रकार से क्वेश्चन 6 से लेकर के आगे find all the points of discontinuity of the following function. Discontinuity के पॉइंट्स निकालने। अब प्रॉब्लम है हमारे पास यहां पर कि उन्होंने ये फंक्शन तो दिया है, फंक्शन किन किन पॉइंट्स पे डिफाइंड है वो भी दिया है, लेकिन हमें ये नहीं दिया है कि हम किस पॉइंट पे continuity या डिसकंटिन्यूटी निकालें। तो अब हम यहां पर किस क्वेश्चंस को कैसे लगाएंगे, देखिए अगर यही क्वेश्चन आप केवल 2 पे एक, एक क्वेश्चन नोट करते हैं तब समझ में आएगा। देखिए 6 क्वेश्चन में पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी निकालना है। 6 question, f x is equal to ये दिया है two x plus three when x is less or equal to 2 और two x minus three when x is greater than 2।
अब इन्होंने, अगर हम यही क्वेश्चन टू पे केवल डिस्कस कर दें तो हो सकता है कुछ बोर्ड में ये उसको एक्सेप्ट कर लें, लेकिन कुछ बोर्ड इसको एक्सेप्ट नहीं करते। वो कहते हैं हमने पॉइंट तो दिया नहीं है, तो हमने पॉइंट मान लिया let x is equal to a is a point. हमने ए एक पॉइंट माना है जिस पर continuity हम चेक करने जा रहे हैं। अब वो ए दो से छोटा हो सकता है, दो से बड़ा हो सकता है, यानी आप फर्स्ट केस ये हो सकता है कि जो ए हमने लिया है वो लेस देन टू लिया है, ठीक है। तो लेस देन टू का मतलब ये हुआ जाकर के जो इंटरवल आपका होगा, जिस इंटरवल में आप continuity चेक कर रहे हैं वो दो से लेकर के कम करते जाओ कहां तक, माइनस इंफिनिटी तक। तो एक तो ये इंटरवल हो सकता है, दो लेना नहीं है हमको, इसलिए हमने ओपन इंटरवल लिखा है यहां पर, ठीक है। दूसरा केस हो सकता है, सेकेंड केस हो सकता है कि टू पे चेक कर रहे हैं, और थर्ड केस हो सकता है कि ए ग्रेटर देन टू, यानी कि जो इंटरवल, इंटरवल यहां पर होगा, इंटरवल वो टू से लेकर के इनफाइनाइट तक चेक करेंगे, ओपन इंटरवल, यानी कि एक बार टू से छोटा फंक्शन लेके हम चलेंगे, यहां पर निकालेंगे, एक बार टू के बराबर continuity चेक करेंगे, एक बार टू से बड़ा, कितना ही बड़ा हो सकता है, इनफाइनाइट तक हो सकता है। तो ये तीन continuity चेक करनी पड़ेंगी। यहां पर चेक करना पड़ेगा फंक्शन कंटिन्यूअस है या डिसकंटिन्यूअस है, क्योंकि एक पॉइंट को इन्होंने पक्का नहीं बताया है कि किस पॉइंट पे आपको continuity या डिसकंटिन्यूटी चेक करनी है। तो तीनों पॉइंट आपको लेनी पड़ेंगे। तो पहला केस हम लेके चल रहे हैं ए is less than to, ठीक है, ये लिखना पड़ेगा आपको जो हमने लिखा। तो फर्स्ट केस हम लेके चल रहे हैं, first case at x less than a less than two. तो लेस देन टू का मतलब होता है कि आपको सब कुछ इसी पॉइंट पे चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो जब हम निकालेंगे लेफ्ट हैंड limit, यानी कि ऐसे लिखेंगे, तरीके हम बहुत बार बता चुके हैं, ए माइनस एफ एक्स, यानी एक्स को क्या लिखेंगे आप, a minus h, h is what, very small, very close to a, zero. X को क्या रखेंगे, ए माइनस एच, कहां रखेंगे, जहां फंक्शन दो से छोटा हो, यहां रखेंगे। तो आएगा limit x tends to h tends to zero to a minus h plus three. Limit operate कर दो, ये जीरो हो जाएगा, ये टू ए प्लस थ्री आएगा, तो लेफ्ट हैंड limit क्या आ गई, टू ए प्लस थ्री। अब आपको राइट हैंड limit निकालनी पड़ेगी, ये राइट हैंड हो गई, ए प्लस ए प्लस यहीं रखेंगे तभी टू ए प्लस थ्री आएगी, फिर आप डायरेक्ट ए रखोगे तब भी आएगा टू ए प्लस थ्री। तो आप लिखेंगे S f a minus h is equal to f a plus h is equal to f a. So function is continuous at x is equal to a <coughs> Which is less than two, जो दो से छोटा है, ये आपको लिखना पड़ेगा वहां पर। अब हम टू पे चेक करने जा रहे हैं, at x is equal to two. Second case हम लेके चल रहे हैं, तीनों केस लिखने ही पड़ेंगे आपको, क्योंकि पॉइंट उन्होंने डिफाइन नहीं किया है कि किस पॉइंट पे चेक करें, उन्होंने कहा आप चेक करो कहां डिसकंटिन्यूअस है। तो at x is equal to two, तो हम पहले लेफ्ट हैंड limit निकालने जा रहे हैं। लेफ्ट हैंड limit कैसे लिखेंगे, limit x tends to two minus f x is equal to f two minus h, h is what, बहुत स्मॉल, टेंड्स टू जीरो। एक्स को क्या रखेंगे आप, टू माइनस एच रख दो यहां, टू माइनस बोले तो टू से छोटा, ये फंक्शन टू से छोटा है तो आएगा limit h tends to zero to two minus h plus three, इसको खोलेंगे कितना आएगा, four plus three is equal to seven. Left hand limit क्या हो गई, सेवन। अब निकालेंगे राइट हैंड limit, तो कैसे लिखेंगे, limit x tends to two plus f x, यानी f two plus h, h is what, बहुत small, h tends to zero. अब कहां रखेंगे टू प्लस एच, जहां फंक्शन टू से बड़ा हो, क्योंकि टू प्लस है ना, ये बड़ा है, तो यहां रखेंगे टू ब्रैकेट में two plus h minus three, limit h tends to zero, रखो एच टू जीरो तो आएगा फोर माइनस थ्री, यानी कि ये आएगा four minus three is equal to one. तो limit एग्जिस्ट नहीं करती है, लेकिन फिर भी आप पर्टिकुलर पॉइंट टू पे लिख लीजिएगा, एक्स को टू रखो, कहां रखो, जहां टू के बराबर है यहां रखो, तो आएगा four plus three is equal to seven. तो आप लिखेंगे as f two minus h, two minus h seven है, is equal to f two, two भी सेवन है, is not equal to f two plus h, so it is, so it is discontinuous, it is discontinuous at x is equal to two. Two पे डिसकंटिन्यूटी हो गई। आपने कहा आंसर गलत, खत्म हो गया, जी नहीं, अभी एक और केस आएगा ग्रेटर देन टू, ठीक है, तो ग्रेटर देन टू पे तीसरा केस भी आएगा, तो डिसकंटिन्यूटी चेक हो गई, तो ग्रेटर देन टू पे क्या करेंगे आप, देखिए थर्ड केस लेके चलेंगे, when x is great, x को हम क्या मानेंगे ए, जो कि ग्रेटर देन टू है, यानी कि जब हम ए माइनस लिखेंगे, ए माइनस एच लिखेंगे, तो कहां रखेंगे, जहां फंक्शन ये छोटा है, तो यहां लिखेंगे a minus h minus three.
तो क्या आएगा, ये आएगा टू ए माइनस थ्री, ये लेफ्ट हैंड limit आ गई, ठीक है। जब हम राइट हैंड limit निकालेंगे तो ये ए प्लस लिखेंगे, यहाँ ए प्लस लिखेंगे, यहाँ ए प्लस लिखेंगे, तभी ये वैल्यू आएगी। और जब हम एफ ए निकालेंगे यहाँ पर, जब एफ ए निकालेंगे डायरेक्ट तब भी आएगा टू ए माइनस थ्री। तो आप लिखेंगे कि as f a minus h is equal to f a plus h is equal to f a, so it is continuous at x equal to a. तो आपने क्या देखा कि दो से बड़े पर वो कंटिन्यूअस है, दो से छोटे पर वो कंटिन्यूअस है, लेकिन दो पर वो डिसकंटिन्यूअस है। हमसे यहां पर चेक करने के लिए कहा था कि इसकी continuity चेक करो कि कंटिन्यूअस है कि नहीं है, ठीक है। तो ये बेसिक कंसेप्ट है, इसके क्वेश्चन 6 लगा लीजिएगा, बेसिक कंसेप्ट देख लीजिएगा, कुछ एग्जाम्पल लगा लीजिएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है next video. Okay, thank you.